क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, यहाँ मिस्टर एक्स के पूरे सैलरी का कैलकुलेशन दिया हुआ है। पहले बोल रहे हैं उनका बेसिक सैलरी है बारह हज़ार पर मंथ, बोनस है सिक्स मंथ सैलरी यानी कि छः महीने के सैलरी के बराबर उनका बोनस है। ट्रैवलिंग अलाउंस फॉर टूर, यहाँ पे टूर वर्ड दिया गया है, तो मैंने पहले ही बता दिया था कि ट्रैवलिंग अलाउंस के साथ अगर टूर वर्ड दिया है तो ये पूरा का पूरा एग्जाम्प्ट हो जाता है, तो ये एग्जाम्प्ट हो जाएगा। एंटरटेनमेंट अलाउंस पाँच सौ पर मंथ, क्योंकि ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है इसलिए इसे एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा और पूरा का पूरा travelling sorry entertainment allowance taxable हो जाएगा। फिर commission equal to four month four months पे, तो फोर मंथ पे यानी कि बेसिक सैलरी के चार महीने के बराबर उसका कमीशन है, तो बारह हज़ार इंटू चार कर लेंगे। फिर उसको एक हाउस मिला हुआ है जहाँ और ऐसे सिटी में मिला है जिसका पॉपुलेशन है पंद्रह लाख, तो जब पंद्रह लाख रहता है मतलब दस लाख से ज़्यादा और पच्चीस से कम, तो फिर वहाँ पे हम फिफ्टीन परसेंट ऑफ सैलरी निकालते हैं और उसका वैल्यू वगैरह दिया हुआ है। और वहाँ पे फर्नीचर फिक्स्ड किया गया, वो जो हाउस उसको मिला है एम्प्लॉय को वहाँ पे फर्नीचर भी लगा हुआ है जिसका वैल्यू है दस हज़ार। तो इसका हमें पता है कि जब फर्नीचर का वैल्यू दिया रहता है तो उसका हमको टेन परसेंट निकालना होता है। और उसके अलावा उसे प्रोवाइड किया जा रहा है लंच कंपनी के साइड से साठ रुपये पर मील और छः सॉरी तीन सौ दिनों के लिए। तो हमको पता है कि लंच पे पचास रुपये का एग्जेम्पशन मिलता है पर डे, मतलब यहाँ पे साठ रुपये है तो उसे कितना दस रुपये टैक्सेबल हो जाएगा क्योंकि पचास तो एग्जेम्प्ट हो जाएगा, तो दस इंटू तीन सौ करके हम निकाल लेंगे। उसके अलावा उसने इलेक्ट्रिसिटी और वाटर चार्जेस के लिए क्लेम किया है, बट ये तो पर्सनल यूज़ के लिए आता है इसलिए इसका आ, उसको डिडक्शन नहीं मिलेगा। एंटरटेनमेंट और कन्वेंसरी अलाउंस फुल बोल रहा है तो आ, इसका भी उसको डिडक्शन नहीं मिलेगा क्योंकि वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है। फिर contribute employ companies recognise provident fund, RPF में वो कंट्रीब्यूट कर रहा है दो हज़ार रुपये और साथ में एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूट कर रहा है, तो एम्प्लॉय का जो कंट्रीब्यूशन होता है उसका तो डिडक्शन एटी सी में मिलता है जो हम टोटल इनकम में पढ़ते हैं, बट यहाँ पे सैलरी चैप्टर में सिर्फ और सिर्फ एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन देखा जाता है। तो यहाँ पे इक्वल सम लिख दिया, मतलब कि एम्प्लॉयर भी दो ही हज़ार पर मंथ दे रहा है, तो यहाँ पे हम दो हज़ार इंटू बारह करेंगे। और उसके बाद क्योंकि ये रूल है पीएफ में कि बारह परसेंट ऑफ सैलरी एग्जाम्प्ट होता है, तो हम बारह परसेंट निकाल के एग्जाम्पशन निकाल लेंगे। उसके बाद इंटरेस्ट क्रेडिट हो रहा है नाइन पॉइंट फाइव परसेंट, बारह हज़ार at nine point five percent, तो क्योंकि nine point five percent interest PF में एग्जाम्प्ट हो जाता है इसलिए यहाँ पे ये जो इंटरेस्ट है वो एग्जाम्प्ट हो जाएगा। अब हमको टैक्सेबल सैलरी कैलकुलेट करना है।
Question number sixteen, computation of taxable salary. Basic salary बारह हज़ार इंटू बारह करेंगे तो आ जाएगा one lakh forty four thousand. Bonus था बारह हज़ार इंटू छः महीने के बराबर था, इसलिए छः से इंटू किए तो आ गया seventy two thousand. Travelling allowance for tour दिया था वर्ड, इसलिए हमने इसे एग्जेम्प्ट किया। इंटरटेनमेंट अलाउंस क्योंकि ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है इसलिए ये पूरा टैक्सेबल हो रहा है, तो पाँच सौ इंटू बारह करेंगे तो छः हज़ार आ जाएगा। फिर कमीशन बोला था बारह हज़ार बेसिक पे के चार महीने के बराबर, तो बारह हज़ार इंटू चार किया तो आ गया फोर्टी एट थाउजेंड, सॉरी हाँ फोर्टी एट थाउजेंड। फिर रेंट फ्री अकोमोडेशन, तो इसका हमको कैलकुलेशन करना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन में बोला था पंद्रह लाख तक पॉपुलेशन है, लेकिन रूल के हिसाब से दस लाख से पंद्रह लाख के बीच में अगर पॉपुलेशन रहता है तो फिर दस परसेंट ऑफ सैलरी होता है। और यहाँ पे सैलरी का मतलब basic plus DA plus commission plus bonus plus all taxable allowance होता है। तो यहाँ पे यहाँ पे बेसिक सैलरी तो दिया हुआ है forty four thousand, DA special नहीं दिया हुआ है तो उसे नहीं लेंगे। फिर सेवेंटी टू थाउजेंड का बोनस दिया है तो वो ले लिया। कम कमीशन भी दिया हुआ है फोर्टी एट थाउजेंड का तो वो भी ले लिया। उसके बाद इंटर इंटरटेनमेंट अलाउंस छः हज़ार का दिया हुआ है तो वो इंटरटेनमेंट अलाउंस ले लिया। और उसके अलावा और कुछ भी अलाउंस यहाँ पे है नहीं, तो इसलिए फिर डायरेक्ट इन सब का टोटल करेंगे तो आ जाएगा दो लाख सत्तर हज़ार। अब यहाँ पे हम फार्मूला लगा देंगे रेंट फ्री अकोमोडेशन का, तो यहाँ पे होता है दस परसेंट ऑफ सैलरी, तो हमारा सैलरी आया दो लाख सत्तर हज़ार, इसका दस परसेंट निकालेंगे तो आ जाएगा सत्ताईस हज़ार। और क्योंकि फर्नीचर बोल दिया था तो ये सत्ताईस हज़ार पूरा का पूरा यहाँ पे टैक्सेबल हम कर देते, बट यहाँ पे बोला था फर्नीचर भी दिया गया है उसको हाउस के साथ, तो यहाँ पे टेन परसेंट ऑफ फर्नीचर निकालेंगे। फर्नीचर का वैल्यू था दस हज़ार, तो यहाँ पे उसका टेन परसेंट निकालेंगे तो आ जाएगा एक हज़ार रुपये, और सत्ताईस हज़ार प्लस एक हज़ार करेंगे तो आ जाएगा अट्ठाईस हज़ार रुपये। तो यहाँ पर रेंट फ्री अकोमोडेशन में अट्ठाईस हज़ार रुपये आ जाएगा। लंच में पचास रुपये एग्जेम्प्ट होता है पर डे का, यहाँ पे साठ रुपये था इसलिए यहाँ पे दस रुपये टैक्सेबल हुआ, क्योंकि पचास तो एग्जेम्प्ट हो गया तो दस रुपये टैक्सेबल हुआ तीन सौ दिन के लिए, तो आ जाएगा तीन हज़ार। Employer contribution toward R P F तो बारह दो हज़ार रुपये था, बारह महीने का निकालेंगे तो आ जाएगा यहाँ पे चौबीस हज़ार। लेकिन हमको पता है कि बारह परसेंट ऑफ सैलरी इसमें भी एग्जेम्प्ट होता है, तो इसका हमको कैलकुलेशन करना पड़ेगा। तो बारह परसेंट ऑफ सैलरी एग्जेम्प्ट होता है बेसिक बेसिक सैलरी ना, तो बेसिक सैलरी हमारा था one lakh forty four thousand, तो उसका ट्वेल्व परसेंट निकालेंगे तो आ जाएगा seventeen thousand two hundred eighty. Actual amount कितना दे रहा है वो चौबीस हज़ार, दो हज़ार इंटू बारह करेंगे तो चौबीस आ जाएगा, है ना, तो चौबीस हज़ार और उसमें से एग्जेम्पशन मिल रहा है सत्रह दो सौ अस्सी का, तो चौबीस में से सत्रह दो सौ अस्सी घटा देंगे तो आ जाएगा छः हज़ार सात सौ बीस, जो कि टैक्सेबल हो जाएगा।
तो यहाँ पे आ जाएगा छः हज़ार सात सौ बीस। अब इंटरेस्ट ऑन पी एफ ये एग्जाम्प्ट हो जाएगा। इन सब का हम टोटल करेंगे तो आ जाएगा three lakh seventy seven thousand seven hundred twenty और इसमें से स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल जाएगा फिफ्टी थाउजेंड का, तो आ जाएगा two lakh seven fifty seven thousand seven hundred twenty जो हमारा टैक्सेबल सैलरी होगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, यहाँ पे बोला गया है गोपाल एक एम्प्लॉई है कंपनी में जहाँ पे चालीस हज़ार उनका बेसिक सैलरी है, टेन परसेंट उनका बेसिक डियरेंस पे है। डियरेंस पे यानी कि ये बेसिक बेसिक सैलरी ही है। इंटरटेनमेंट अलाउंस सौ हज़ार पर सॉरी एक हज़ार पर मंथ है और स्पेंड कर रहे हैं पाँच पाँच हज़ार रुपये इंटरटेनमेंट का, लेकिन इससे हमको मतलब नहीं है क्योंकि ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है, तो इसलिए इसका पूरा का पूरा इंटरटेनमेंट अलाउंस टैक्सेबल होगा। उसके बाद प्रोवाइड कर रहे रेंट फ्री हाउस उनको, जिसका रेंट फेयर रेंट वैल्यू है पाँच हज़ार रुपये और ये जो उसका ओनर है हाउस का वो कंपनी है। मतलब यहाँ पे अगर हमको कोई बताया नहीं है कि पॉपुलेशन कितना है तो हमको यहाँ पे पॉपुलेशन पच्चीस लाख से ज़्यादा है ये मान के चल रहे हैं, यानी कि सैलरी का पंद्रह परसेंट यहाँ पे टैक्सेबल होगा। इसके अलावा यहाँ पे आ, तो फिर यहाँ पे स्मॉल उनको एक स्मॉल कार भी दिया गया है जो उनके पर्सनल और ऑफिशियल दोनों यूज़ के लिए है। और उसके बाद यहाँ पे उनको मेंटेनेंस जो है वो कंपनी उनका पे कर रही है। तो यहाँ पे हमको उनका टैक्सेबल सैलरी निकालना है। Question number seventeen, computation of taxable salary. तो यहाँ पे बेसिक सैलरी था चा, चालीस हज़ार का बारह परसेंट करेंगे तो आ जाएगा चार लाख अस्सी हज़ार। डियरेंस पे था चार लाख अस्सी हज़ार का टेन परसेंट फोर्टी एट थाउजेंड आ जाएगा। और इंटरटेनमेंट अलाउंस एक हज़ार था, एक हज़ार का बारह करेंगे से इंटू करेंगे तो बारह हज़ार आ जाएगा। रेंट फ्री अकोमोडेशन के लिए हमको सैलरी कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो basic salary plus D A special plus commission plus bonus plus all taxable allowance. D A basic salary था चार लाख अस्सी हज़ार, क्योंकि यहाँ पे डीए तो नहीं है लेकिन डियरेंस पे है, डियरेंस पे भी सैलरी के बराबर होता है, इसलिए हमने यहाँ पे डियरेंस पे लिया। कमीशन यहाँ पे दिया हुआ था बारह हज़ार रुपये, सॉरी कमीशन ने इंटरटेनमेंट अलाउंस दिया हुआ था बारह हज़ार, तो हमने एंटरटेनमेंट अलाउंस ले लिया, उसके अलावा और कुछ नहीं था। तो फिर हम ये तीनों को जोड़ेंगे तो आ जाएगा पाँच लाख चालीस हज़ार, क्योंकि यहाँ पे कोई बताया नहीं था पॉपुलेशन, इसलिए पच्चीस लाख से ज़्यादा मान लेंगे तो पंद्रह परसेंट ऑफ सैलरी निकालेंगे तो पाँच लाख चालीस हज़ार का पंद्रह परसेंट निकालेंगे तो आ जाएगा एटी वन थाउजेंड। तो यहाँ पर रेंट फ्री अकोमोडेशन में एटी वन थाउजेंड लेंगे। उसके बाद स्मॉल कार है, एम्प्लॉयर खर्चा उठा रहा है, मतलब कि अट्ठारह सौ रुपये आएगा स्मॉल कार का, तो स्मॉल कार पर मंथ तो अट्ठारह हज़ार सॉरी अट्ठारह सौ इंटू बारह करेंगे तो आ जाएगा इक्कीस हज़ार छः सौ। इन सब का टोटल करेंगे तो आ जाएगा छः लाख बयालीस हज़ार छः सौ जो हमारा ग्रॉस सैलरी होगा। और उसमें से हम स्टैंडर्ड डिडक्शन देंगे पचास हज़ार का, तो आ जाएगा पाँच लाख बयानवे हज़ार छः सौ जो हमारा टैक्सेबल सैलरी होगा।